गाइज अगर आपके विंडोज़ में आप कोई भी विंडोज़ यूज़ कर रहे हो, अगर आपके विंडोज़ में कुछ इस तरह का एरर या इस तरह का प्रॉब्लम शो होता है, your computer is low on memory, तो आप इस प्रॉब्लम को आप परमानेंटली किस तरह से और कैसे सॉल्व करेंगे। और मैं आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए टू डिफरेंट डिफरेंट स्टेप में मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा, तो आप इस वीडियो को होल कंप्लीटली वॉच कीजिएगा।
तो गाइज आगे के स्टेप्स बताने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और BELL icon पे भी क्लिक कर ले, क्योंकि मैं अपने चैनल पे कुछ इसी तरह के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोस वगैरह डालता रहता हूं जो आपको हमेशा काम में ही आएगा। तो गाइज मैं इस प्रॉब्लम के रिलेटेड मैं आपको यहाँ पे सबसे पहला स्टेप बताता हूँ कि सबसे पहला स्टेप में आपको करना क्या है। आपको अपने कीबोर्ड में विंडोज़ प्लस आर बटन को प्रेस करके आपको यहाँ पे अपने रन प्रोग्राम को ओपन कर लेना है और आपको यहाँ पे टाइप करना है S Y S D M dot C P L, then okay करना है। और आपको यहाँ पे एडवांस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे चले जाना है और परफॉर्मेंस वाले सेक्शन में आपको सेटिंग्स वाले बटन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और आपको टॉप के और एडवांस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे इस चेंज वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे करना क्या है कि आपको यहाँ पे सिस्टम मैनेज्ड साइज़ का आपको यहाँ पे ये ऑप्शन आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा, तो आपको इसे चेक मार्क कर लेना है। चेक मार्क करने के बाद फिर आपको इसे सेट कर लेना है। सेट करने के बाद फिर आपको इसे ओके कर कर फिर आपको यहाँ पे इसे ओके कर देना है और आपको यहाँ पे इसे अप्लाई करना है, देन ओके करना है और आपको इसे ओके कर लेना है। और आपको यहाँ पे एक रीस्टार्ट का आपको यहाँ पे पॉपअप शो होगा, तो आपको यहाँ पे इसे रीस्टार्ट कर लेना है। तो अभी फ़िलहाल तो मैं यहाँ पे रीस्टार्ट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे आपको एक और स्टेप बताना है। तो रीस्टार्ट करने के बाद आप एक काम कीजिएगा, आप यहाँ पे चेक कर लीजिएगा कि आपको वो प्रॉब्लम आ रहा है कि नहीं आ रहा है, वो एरर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर बाय द वे तब भी आपको वो प्रॉब्लम आता है तो अब आपको करना क्या है कि आपको अगेन आपको अपने रन प्रोग्राम को ओपन करना है, विंडोज़ प्लस आर बटन को प्रेस करके, और आपको यहाँ पे टाइप करना है G P E D I T dot M S C, G P edit dot M S C आपको यहाँ पे टाइप करना है, देन ओके। और आपको यहाँ पे लोकल ग्रुप पॉलिसी एडिटर आपके यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अगर बाय द वे आपके यहाँ पे लोकल ग्रुप पॉलिसी एडिटर नहीं होता है या आपको यहाँ पे ऑप्शन आपको यहाँ पे शो नहीं होता है या उसके रिलेटेड भी अगर आपको यहाँ पे एरर शो होता है, तो इसका मतलब ये है कि आपके सिस्टम में जो विंडोज़ है वो आपका होम एडिशन विंडोज़ है। विंडोज़ 10 या 11 आपका होम एडिशन है, जिस कारण से आपको यहाँ पे ग्रुप पॉलिसी एडिटर आपके यहाँ पे इनेबल नहीं है, तो उसे आपको यहाँ पे इनेबल करना होगा ग्रुप पॉलिसी एडिटर को। और मैं इनेबल करने के रिलेटेड ऑलरेडी एक सेपरेट वीडियो भी बनाया हूँ, मैं उस वीडियो का भी लिंक अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऊपर आई बटन पे भी दे दिया हूँ, तो आप उस वीडियो को वॉच कर कर आप यहाँ पे ग्रुप पॉलिसी एडिटर को आप यहाँ पे इनेबल कर सकते हो। इनेबल करने के बाद और आपको यहाँ पे इसे ओपन कर लेना है, जैसे मैं यहाँ पे इसे ओपन किया हूँ। ओपन करने के बाद फिर आपको यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट्स वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे चले जाना है, मैंने इस ऑप्शन पे चले जाना है। फिर आपको यहाँ पे सिस्टम वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे चले जाना है। सिस्टम वाले ऑप्शन पे आने के बाद फिर आपको इसे डाउनलोड की ओर स्क्रॉल डाउन करना है। Windows resource accession detection and solution का आपको यहाँ पे ये ऑप्शन शो होगा, तो आपको इस ऑप्शन पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे कॉन्फ़िगर सिनेरियो एग्जीक्यूशन लेवल का आपको यहाँ पे ये ऑप्शन आपको यहाँ पे शो होगा। तो आपको करना क्या है कि आपको इस ऑप्शन पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है, डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद फिर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। तो आपको यहाँ पे इसे डिसेबल्ड कर लेना है। आपको यहाँ पे इसे डिसेबल में चेक मार्क कर कर फिर आपको इसे अप्लाई करना है, देन ओके कर देना है और आपको इसे कट कर कर आपको अपने विंडोज़ को एक बार आपको यहाँ पे रीस्टार्ट कर लेना है। और रीस्टार्ट करने के बाद जो आपका जो प्रॉब्लम आ रहा था, जो एरर आ रहा था, वो प्रॉब्लम आपका यहाँ पे परमानेंटली सॉल्व हो जाएगा। और गाइज अगर आप अभी तक मेरे अनदर सोशल मीडिया को फॉलो नहीं किए, ज्वाइन नहीं किए हो, तो जल्दी से जाके ज्वाइन कर ले। आपको सभी का लिंक मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा।
तो गाइज मैं फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल then and bye. और एक बात और, सब्सक्राइब बटन पे दो तीन फैट लगा दीजिएगा जिससे सब्सक्राइब हो जाए और घंटी वंटी गिर जाए।